नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, माना जाता है एक परिवार और पुरुष की सफलता उसके घर की लक्ष्मी पर निर्भर करती है। घर की लक्ष्मी के बर्तन उसके घर को संवारने से आपका जीवन भी उतना सुंदर और वैभवशाली बनता है। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे देवता भी अपनी अर्धांगिनी को ही अपनी शक्ति मानते हैं। जैसे श्री हरि विष्णु के लिए माता लक्ष्मी सर्वोपरि है, उसी तरह शिव भी शक्ति के बिना अधूरे हैं। हमारे समाज में स्त्रियों को अन्नपूर्णा, लक्ष्मी, सरस्वती, माता और वैभव लाने वाली माना जाता है। अगर घर की लक्ष्मी धर्म अनुसार आचरण करे तो घर को मंदिर बना देती है। इसी कारण सुहागिन महिलाओं को कई सारे नियम और धर्म का पालन करना भी आवश्यक हो जाता है। यदि कोई स्त्री नियमों का पालन ना करे तो हो सकता है कि उसका भुगतान उनके पति, घर या संतान को करना पड़े, क्योंकि अगर शक्ति के स्रोत को कुछ होता है तो उसका असर उस शक्ति पर चलने वाली सभी चीजों पर पड़ता है। संपूर्ण घर की शक्ति स्त्री को माना जाता है। अगर शक्ति रूपा स्त्री पर ही असर पड़ता है तो इससे पूरा परिवार भी बर्बाद हो जाता है। इसलिए घर की महिलाओं को सावधानी बरतना आवश्यक है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम सुहागिन महिलाओं को कब बाल धोने चाहिए और कब नहीं, इसके बारे में बताने जा रहे हैं, जिनसे सुहागिन महिलाएं जान सकती है कि कौन सा वार और त्योहार बाल धोने के लिए सबसे उत्तम है। पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। तो आइए जान लेते हैं बाल कब धोने चाहिए और कब नहीं। पहली बात, कुंवारी कन्याओं को कभी भी बुधवार के दिन बाल धोने नहीं चाहिए और खासकर उन कन्याओं को जिनके छोटे भाई हैं। ऐसा शास्त्रों में कहा गया है कि जो कन्याएं बुधवार के दिन बाल धोती है उनके छोटे भाई को कष्ट उठाना पड़ता है। उनके छोटे भाई का स्वास्थ्य या उनके जीवन पर कोई ना कोई समस्या सदैव बनी रहती है, इसलिए बुधवार के दिन अपने बाल ना धोए। दूसरी बात, आज का समय बदल रहा है, जिससे लोग प्रभावित होकर किसी भी शुभ त्योहार, शुभ तिथि या मुहूर्त में बालों को काटने या उन्हें धोने के चलन से जुड़ गए हैं। किंतु हिंदू पंचांग के अनुसार महिलाओं को किसी भी शुभ तिथि पर बाल कटवाने नहीं चाहिए और ना ही धोने चाहिए। आपको उस तिथि के एक दिन पहले से ये सारे कार्य कर लेने चाहिए। उस दिन बाल धोना या कटवाना शुभ माना नहीं जाता और खासकर एकादशी, अमावस्या और पूर्णिमा पर बाल बिल्कुल भी ना धोए। इससे आपके मस्तक पर चंद्रमा का प्रभाव पड़ने लगता है। तीसरी बात, यह सदैव याद रखें कि अगर आप किसी वार का व्रत रखते हैं तो उस दिन भूल से भी बाल ना धोए। जैसे अगर आपने सोमवार का व्रत रखा है तो उसके एक दिन पहले बाल धोकर आप शुद्ध हो जाए। जिस दिन व्रत रखे उस दिन कदापि बाल ना धोए और अगर किसी कारणवश आपको उस दिन बाल धोने पड़ जाए तो आप ये उपाय कर सकते हैं। आप अपने बालों में कच्चा दूध डाल ले और फिर बाल धो ले। चौथी बात, सुहागिन महिलाओं को गुरुवार के दिन बाल धोने नहीं चाहिए। इस दिन ना सिर्फ महिलाओं को बल्कि पुरुषों को भी बाल ना कटवाने चाहिए और ना ही धोने चाहिए। आपने शास्त्रों में पढ़ा होगा कि गुरुवार के दिन घर में पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बृहस्पति देवताओं के गुरु माने जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि गुरुवार के दिन बाल धोने व कटवाने से घर में आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। आपके ग्रह भी अपनी दशाएं बदलने लगते हैं। ये सब बृहस्पति गुरु के कारण हो सकता है। पांचवी बात, अगर आप एक पुत्र की माता है या आपकी पुत्र प्राप्ति की कामना है तो उन महिलाओं को शुक्रवार के दिन बाल धोने नहीं चाहिए। इससे आपकी संतान पे कष्ट आ सकता है। किंतु दो पुत्रों की माता या दो पुत्रियों की माता इस दिन बाल धो सकती है। शनिवार का दिन श्री शनि महाराज का दिन माना जाता है। इस दिन ना सर में तेल लगाए और ना ही अपने बालों को धोए। इससे शनि की कुदृष्टि आप पर बनी रहती है और अगर किसी कारणवश आपको शनिवार को बाल धोने पड़ जाए, आप थोड़ी सी हल्दी व बेसन को मिलाकर पहले बालों पर लगा ले, उसके बाद आप बाल धो सकते हैं। पर ध्यान रखें कि बहुत आवश्यकता के कारण ही आप शनिवार को बाल धोए अथवा इस वार को बाल कदापि ना धोए। शास्त्र में ऐसी एक मान्यता है कि सुहागिन स्त्री अपने मांग में सिंदूर भर किसी भी पूजा में शामिल हो सकती है, क्योंकि मांग का हिस्सा गंगा सिंदूर का माना जाता है, जो सुहागिन स्त्री के सौभाग्य को दर्शाता है, जिसे स्वयं देवता भी नकार नहीं सकते। इसलिए सुहागिन महिलाएं बिना बाल धोए भी पूजा यज्ञ में शामिल हो सकती है, परंतु उसे सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए। किंतु पुरुषों को सदैव नहाने व बाल धोने के बाद ही पूजा व पाठ में शामिल होना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी वो महत्वपूर्ण बातें जो महिलाओं को बाल धोते समय ध्यान में रखनी चाहिए। अगर यह जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।